Hello everyone, welcome to studywitharvind. ज्ञान बांटने से बढ़ता है और इस चैनल पर हमेशा आपको कुछ नया सीखने को मिलता है और मिलता रहेगा। हम आप सभी को जो है कल भी बताए थे कल की क्लास में कि आप सभी के लिए 150 प्रश्न लेकर आएंगे और आज सुबह जो वीडियो डाले थे उसमें जो है हमने कमेंट बॉक्स में आप सभी को बताया है कि 150 प्रश्नों की क्लास जो है आपको 3 बजे मिलेगी। तो उसी क्लास को लेकर हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं जो संबंधित है secondary sorry lecturer secondary education department 2022, जो 19 अक्टूबर 2022 को हुआ था और इसकी आंसर की जो है 19 नवंबर 2022 को आई थी। तो इसका पेपर जो है सॉल्व लेकर आए हैं हम आप सभी के लिए। तो इसमें जो है कुल 150 प्रश्न शामिल हैं और यह आप सबके आगामी परीक्षा KVS, TGT, PGT और आदि एग्जामों में जो है यह प्रश्न जो है बहुत ही सहायक साबित होंगे। तो चलिए देखते हैं आज के 150 प्रश्न और इस पेपर का जो है पूरा सॉल्व, और इसमें कुल 150 प्रश्न हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रागैतिहासिक प्रत्यागैतिहासिक स्थल हड़प्पा की खोज किसने की? तो ऑप्शन 1 है वी एस वाकणकर, 2 है यज्ञदत्त शर्मा, 3 है sir John Marshall, 4 Dayaram Sahni. तो प्रागैतिहासिक स्थल हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो इसका ऑप्शन 4 सही होगा, दयाराम साहनी ने। तो ऑप्शन 4 सही होगा, प्रश्न संख्या 1 का 4 सही होगा, दयाराम साहनी। अगला प्रश्न है, ललित, राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा बीसी गुई की कला यात्रा पर आधारित लघु फिल्म किस वर्ष में बनाई गई है? तो जो राज्य ललित कला अकादमी द्वारा फिल्म बनाई गई है बीसी गुई की कला यात्रा पर, वह फिल्म जो है किस वर्ष बनाई गई है? तो ऑप्शन 1 है उन्नीस सौ चौरानवे, टू उन्नीस सौ पंचानवे, थ्री उन्नीस सौ अट्ठानवे, फोर उन्नीस सौ नब्बे, सॉरी उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन 4 है उन्नीस सौ नब्बे। तो राजस्थान ललित कला अकादमी द्वारा जो बीसी गुई की कला यात्रा पर लघु फिल्म बनाई गई थी वह किस वर्ष बनाई गई है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन 2, उन्नीस सौ पंचानवे में बनाई गई है, उन्नीस सौ पंचानवे में। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन 2 होगा, उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न है, भरत मुनि के अनुसार रस सिद्धांत की मुख्य अवधारणा क्या है? तो भरत मुनि के अनुसार जो है रस सिद्धांत की मुख्य अवधारणा क्या है? ऑप्शन 1 रस निष्पत्ति, टू ऑप्शन 1 रस चेतना, 2 रस निष्पत्ति, फोर थ्री रस चिंतन, 4 रस अभिव्यक्ति। तो इसमें जो है आंसर कौन सा सही होगा? भरत मुनि के अनुसार जो रस सिद्धांत का मुख्य अवधारणा है वह है रस निष्पत्ति। तो इसका आंसर जो है 2 सही होगा, रस निष्पत्ति।
तो इसका आंसर जो है टू सही होगा, प्रश्न संख्या तीन का टू। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी परंपरागत सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी है? तो निम्नलिखित में से कौन सी परंपरागत सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी है? ऑप्शन वन है मुद्रित सामग्री जैसे पाठ्यक्रम, मुद्रित सामग्री जैसे पाठ्यपुस्तक, संदर्भ पुस्तक इत्यादि। Option two digital video camera, three email, internet तथा वर्ल्ड वाइड वेब, फोर आभासी कक्षा वर्चुअल क्लासरूम। तो इसका आंसर जो है कौन सा सही होगा प्रश्न संख्या फोर का? तो कौन सी परंपरागत सूचना एवं संप्रेषण तकनीकी है? तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन वन होगा, जो मुद्रित सामग्री जैसे पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तक, संदर्भ पुस्तक इत्यादि जो है यह आंसर होगा इसका। प्रश्न संख्या फोर का आंसर वन सही होगा। अगला प्रश्न है, चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज की स्थापना कब हुई थी? तो चोलमंडल विलेज जो आर्टिस्ट विलेज है इसकी स्थापना किसने की थी? चोलमंडल जो है उन्नीस सौ छाछठ में इसकी स्थापना हुई थी। तो यहाँ जो है आप इंग्लिश में देखिए, इस साइड प्रश्न पूरा दिया हुआ है और हिंदी में अधूरा दिया हुआ है, तो यह पेपर में भी मिसप्रिंट हुआ है। तो who formatted sorry who formed Cholamandal artist village in the years 1966? तो उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज की स्थापना किसने की थी? तो ऑप्शन है के सी एस पन्निकर, टू है जानकी राम, थ्री अमिता जैकब, फोर है रामकिंकर बैज। तो इसका आंसर जो है वन सही होगा। प्रश्न संख्या पाँच का वन सही होगा। चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ छाछठ में के सी एस पणिकर ने की थी। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, के सी एस पणिकर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छः। प्रश्न संख्या छः, निम्न में से कौन प्रिंट मेकर है? तो निम्न में से कौन प्रिंट मेकर है? Option one Somnath Hore, two Satish Gujral, three K C S Panikkar, four Ram Kumar. तो इसका ऑप्शन जो है आंसर कौन सा सही होगा? ऑप्शन वन सही होगा। सोमनाथ होर जो है वह प्रिंट मेकर है, बाकी सभी जो है चित्रकार हैं, कलाकार हैं। तो इसका ऑप्शन जो है वन सही होगा, सोमनाथ होर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस चित्रकार की कृतियाँ इंडिया एट ए ग्लांस में प्रकाशित है? तो निम्नलिखित में से किस चित्रकार की कृतियाँ जो है इंडिया एट ए ग्लांस में प्रकाशित है? Option one Asit Kumar Haldar, two K H Ara, three S H Raza, four Yamini Roy. तो इसका ऑप्शन जो है कौन सा सही होगा? ऑप्शन वन सही होगा, असित कुमार हल्दर। असित कुमार हल्दर की जो कलाकृतियाँ हैं वह इंडिया एट ए ग्लांस में प्रकाशित हैं। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, असित कुमार हल्दर।
अगला प्रश्न है, चित्रसूत्र के अनुवादक कौन है? तो चित्रसूत्र के अनुवादक कौन है? Option one Mulk Raj Anand, two Anand Kumar Swami, three Abanindranath Thakur, four Motichand. तो प्रश्न संख्या आठ का जो है आंसर क्या होगा? प्रश्न संख्या आठ का जो है ऑप्शन टू सही होगा, आनंद कुमार स्वामी। चित्रसूत्र के अनुवादक हैं आनंद कुमार स्वामी, तो इसका आंसर जो है ऑप्शन टू सही होगा, आनंद कुमार स्वामी। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में खजुराहो मंदिर समूह में से नहीं है। तो इसमें से आपको पहचानना है कि कौन खजुराहो मंदिर समूह से समूह से संबंधित नहीं है। तो इसका ऑप्शन वन है चौंसठ योगिनी मंदिर, टू कंदरिया महादेव मंदिर, थ्री वराह मंदिर, फोर राजा रानी मंदिर। तो प्रश्न संख्या नौ का आंसर होगा ऑप्शन फोर राजा रानी मंदिर जो है वह खजुराहो मंदिर समूह में से नहीं है। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा, राजा रानी टेम्पल जो है। अगला प्रश्न है, गणपति द वॉरियर नामक रचना किसने चित्रित की है? तो Ganpati Ganpati the warriors in painted is painted by option one N S Bendre, two J Swaminathan, three Jogen Chowdhury, four Ganesh Pyne. तो प्रश्न संख्या दस का जो है प्रश्न संख्या दस का जो है ऑप्शन थ्री सही होगा, जोगेन चौधरी। तो गणपति द वॉरियर नामक रचना की थी जोगेन चौधरी ने, तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा, जोगेन चौधरी। प्रश्न संख्या दस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री जोगेन चौधरी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी कलाकृति पिकासो ने चित्रित नहीं की? तो इसमें से आपको पहचानना है कि पिकासो द्वारा कौन सा चित्रित चित्र नहीं है। ऑप्शन वन है तीन स्त्रियां, टू अभिज्ञान की स्त्रियां, थ्री नीला घर, फोर ताश का खेल। तो प्रश्न संख्या ग्यारह का आंसर होगा ऑप्शन फोर ताश का खेल, गेम्स ऑफ कार्ड। तो प्रश्न संख्या ग्यारह का आंसर होगा ताश का खेल, गेम्स ऑफ कार्ड जो है पिकासो का नहीं है। बाकी तीनों जो कलाकृतियां हैं, ये तीन स्त्रियां, अभिज्ञान की स्त्रियां, नीला घर, यह जो है पिकासो द्वारा चित्रित किया गया है। अगला प्रश्न है, द लिविंग ट्रेडिशन पुस्तक के लेखक हैं। तो द लिविंग ट्रेडिशन पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन वन है E V Havell, two Anand Kumar Swami, three K G Subramaniam, four Rai Krishna Das. तो प्रश्न संख्या बारह का आंसर होगा option three, the living tradition नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो के जी सुब्रमण्यम ने लिखी थी। तो इसका ऑप्शन जो है थ्री सही होगा, K G Subramaniam. The living tradition पुस्तक के लेखक हैं के जी सुब्रमण्यम। तो इसका आंसर जो है थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है, कौन सी सभ्यता अपनी पकाई मिट्टी की ईंटों के मकानों तथा जल आपूर्ति व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है? तो आपको इसमें से पहचानना है कि वह कौन सी सभ्यता है जो अपनी पकाई मिट्टी के ईंटों तथा जल आपूर्ति व्यवस्था के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन है, ऑप्शन वन है मौर्य सभ्यता, टू सिंधु घाटी सभ्यता, थ्री जनपदकालीन सभ्यता, फोर वैदिक सभ्यता। तो प्रश्न संख्या तेरह का आंसर होगा ऑप्शन टू सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन टू। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, चार वेदों में किस वेद को ज्ञेयात्मक वेद के रूप में भी जाना जाता है? तो ऑप्शन वन है Rigveda, two Atharvaveda, three Yajurveda, four Samaveda. तो प्रश्न संख्या चौदह का आंसर होगा ऑप्शन फोर सामवेद। तो चारों वेदों में से किस वेद को जो है ज्ञेयात्मक वेद के रूप में जाना जाता है? तो सामवेद को। तो इसका आंसर जो है फोर सही होगा, सामवेद। अगला प्रश्न है, भारतीय मूर्ति शिल्प परंपरा में गौमूत्रिका को किस रूप में जाना जाता है? तो भारतीय मूर्ति शिल्प में परंपरा में भारतीय मूर्ति शिल्प परंपरा में जो है गौमूत्रिका को किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन वन प्रतिष्ठित छवि, टू सामाजिक प्रतीक, थ्री धार्मिक प्रतीक, फोर अलंकरण का तरीका। तो प्रश्न संख्या पंद्रह का आंसर होगा ऑप्शन फोर अलंकरण का तरीका। तो इसका आंसर होगा अलंकरण का तरीका, डेकोरेटिव पैटर्न। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वात्यापीपुरम गुफाओं को हम किस दूसरे नाम से जानते हैं? तो वात्यापीपुरम गुफाओं को हम किस दूसरे नाम से जानते हैं? तो ऑप्शन वन है बादामी, टू सित्तनवासल, थ्री बाघ गुफा, फोर सिगिरिया गुफा। तो प्रश्न संख्या सोलह का ऑप्शन वन सही होगा, ऑप्शन वन सही होगा। वात्यापीपुरम जो है नाम है दूसरा, बादामी गुफा का दूसरा नाम है, तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। बादामी का जो है प्राचीन नाम या दूसरा नाम कह सकते हैं कि वात्यापीपुरम है, इसको इस नाम से भी जाना जाता है, तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह, उन्नीस सॉरी अठारह सौ तिरसठ में पेरिस में आयोजित अस्वीकृत चित्रों की प्रदर्शनी में एडवर्ड मॉनेट एडवर्ड एडवर्ड मॉने का चित्र प्रदर्शित हुआ, उसका शीर्षक क्या था? तो ऑप्शन वन है ओलंपिया, टू तृण पर भोजन, थ्री अंतिम भोजन, फोर सूर्योदय का प्रभाव। तो एडवर्ड एडवर्ड मानेट का जो चित्र है वह उन्नीस सौ तिरसठ की अस्वीकृत चित्रों की प्रदर्शनी में प्रदर्शित हुआ था, तो उसका शीर्षक क्या है? तो प्रश्न संख्या सत्रह का आंसर होगा ऑप्शन टू तृण पर भोजन। तो तृण पर भोजन जो है चित्र वह एडवर्ड मानेट का है और यह उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ तिरसठ की अस्वीकृत चित्रों की प्रदर्शनी में जो है प्रदर्शित हुआ था, तो इसका ऑप्शन टू सही होगा, तृण पर भोजन।
अगला प्रश्न है, मेवाड़ के खजुराहो, मेवाड़ के खजुराहो नाम से जाना जाने वाला मंदिर है। तो मेवाड़ का खजुराहो किस मंदिर को कहा जाता है या मेवाड़ के खजुराहो नाम से जाना जाने वाला मंदिर कौन सा है? तो ऑप्शन वन है एकलिंग जी मंदिर, टू जगत मंदिर, थ्री कुंभा श्याम मंदिर, फोर श्रृंगार चौरी मंदिर। तो मेवाड़ का खजुराहो, मेवाड़ का खजुराहो किस मंदिर को कहते हैं या नाम से जाना जाने वाला मंदिर है? तो प्रश्न संख्या अठारह का ऑप्शन टू सही होगा, जगत मंदिर को जो है मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन टू सही होगा, जगत टेम्पल, ऑप्शन टू सही होगा। अगला प्रश्न है, ब्रूस जॉयस ने शिक्षण प्रतिमान को चार परिवारों में वर्गीकृत किया है, तो निम्नलिखित में से कौन सा एक इसका हिस्सा नहीं है? ऑप्शन वन है सूचना प्रक्रिया परिवार, टू सामाजिक परिवार, थ्री बंद परिवार, फोर व्यक्तिगत परिवार। तो प्रश्न संख्या उन्नीस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री बंद परिवार, क्लोज्ड फैमिली। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थ्री बंद परिवार। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बीस। तो इसमें जो है सुमिलान करना है या सुमेलित करना है एक दूसरे को। ऑप्शन एक तरफ ए बी सी डी दिया हुआ और एक तरफ वन टू थ्री फोर दिया हुआ है, तो इसमें से जो ऑप्शन जिससे सही हो रहा है उसको मिलाना है। तो चलिए देखते हैं प्रश्न संख्या बीस। प्रश्न संख्या बीस का देखते हैं। ए का जो है मोंड्रियन का संबंध किससे है? तो मोंड्रियन का संबंध जो है जिंजर पॉट का वस्तु चित्रण से है। तो इसका ऑप्शन जो है ए का जो है फोर से सही होगा। डेलाउने, डेलाउने का संबंध है समयावच्छेदी खिड़कियाँ, तो इसका जो है संबंध है ऑप्शन थ्री से सी। जॉन मीरो, जॉन मीरो का जो है संबंध है जोता हुआ खेत। डुचैम्प, डुचैम्प का संबंध है ऑप्शन वन से, जीने से उतरती हुई विवस्त्र। तो प्रश्न संख्या बीस का आंसर होगा, प्रश्न संख्या बीस का आंसर जो होगा ऑप्शन टू सही होगा, ऑप्शन टू सही होगा। ए का जो है फोर, ऑप्शन टू, ए का फोर, बी का थ्री, सी का सेकंड, डी का फर्स्ट। तो हमने सही मिलाया था, तो इसका ऑप्शन जो है सेकंड सही होगा, टू। अगला प्रश्न है, मोने ने आरंभ में किस कलाकार से प्रभावित होकर दृश्य चित्रण आरंभ किया था? तो मोने ने जो है किस कलाकार से जो है प्रभावित होकर दृश्य चित्रण आरंभ किया था? ऑप्शन वन है यूजीन बॉडिन, टू है थियोडोर जेरिगाल्ट, थ्री है Gustave Courbet, four Millet Jean Francois. तो प्रश्न संख्या इक्कीस का जो है ऑप्शन वन सही होगा, यूजीन बॉडिन के से जो है प्रभावित होकर दृश्य चित्रण आरंभ किया था मोनेट ने, मोने ने। तो इसका ऑप्शन जो है वन सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बाईस, निम्न में से कौन सा, निम्न में से कौन सा निर्मितवादी शिक्षण का एक सामान्य घटक नहीं है? ऑप्शन वन है शिक्षार्थी का अधिगम स्वामित्व, टू सामाजिक बातचीत तथा वार्ता, थ्री जटिल अधिगम वातावरण, फोर पाठ्य वस्तु के विशिष्ट परिप्रेक्ष्य एवं प्रस्तुति। तो प्रश्न संख्या बाईस का ऑप्शन फोर सही होगा, पाठ्य वस्तु की विशिष्ट परिप्रेक्ष्य एवं प्रस्तुति। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, अति यथार्थवाद दर्शाता है। तो अति यथार्थवाद जो है वह क्या दर्शाता है? ऑप्शन वन स्वप्न एवं अचेतन मन, टू दृश्य जगत की वास्तविकता, थ्री भविष्य परिकल्पना, फोर बौद्धिकता एवं तर्क। तो अति यथार्थवाद दर्शाता है। तो प्रश्न संख्या तेईस का आंसर होगा ऑप्शन वन स्वप्न एवं अचेतन मन को जो है दर्शाता है। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, जब एक तटस्थ उद्दीपक भोजन अथवा जल के साथ जुड़ता है तो पुनर्बलन करने का गुण प्राप्त कर लेता है। व्यवहारवाद अधिगम का यह सिद्धांत कहलाता है। ऑप्शन वन है प्राथमिक पुनर्बलन, टू है द्वितीय द्वितीयक पुनर्बलन, थ्री है तृतीयक पुनर्बलन, तृतीयक पुनर्बलन, फोर क्रिया का पुरस्कार। तो प्रश्न संख्या चौबीस का आंसर होगा ऑप्शन टू द्वितीयक पुनर्बलन। तो इस पेपर में जो है आपको सब्जेक्ट के साथ साथ पेडागॉजी भी, जो साइकोलॉजी शिक्षण पद्धति से संबंधित प्रश्न है वह भी देखने को मिलेंगे। तो यह भी जो है आपके आगामी परीक्षा के वी एस में आएंगे। तो यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए। अगला प्रश्न है, इनमें से कंपनी शैली का चित्रकार नहीं है। तो आपको इसमें से पहचाना है कौन कंपनी शैली का चित्रकार नहीं है। Option one Sevakram, two Hulas Lal, three Jhumaklal, four Nainsukh. तो प्रश्न संख्या पच्चीस का ऑप्शन फोर सही होगा, जो नैनसुख है वह जो है कंपनी शैली का चित्रकार नहीं है, तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छब्बीस, अभिकथन अ है, हल्का लाल रंग उसी रंगत की गहरी पृष्ठभूमि पर लगाया जाए जो तो वह और अधिक हल्का लाल प्रतीत होगा। तो अभिकथन है ब, पीले रंग को लाल रंग की पृष्ठभूमि में लगा दिया जाए तो पीला रंग नारंगी रंग नारंगी रंग प्रतीत होने लगेगा। तो इसका ऑप्शन देखते हैं। ये ऑप्शन वन है असत्य है और बा असत्य है। तो दोनों का जो है कंपेयर किया गया है कि कौन सा सत्य है कौन सा असत्य है। तो अगला ऑप्शन है बा असत्य है, आ बा सत्य है, अ असत्य है। ऑप्शन थ्री अ और बा दोनों असत्य हैं। फोर अ और बा दोनों सत्य हैं। तो प्रश्न संख्या छब्बीस का जो है ऑप्शन वन सही होगा, असत्य है और बा असत्य है। पीले रंग को लाल रंग की पृष्ठभूमि में लगा दिया जाए तो पीला रंग पीला रंग नारंगी प्रतीत होगा। तो प्रश्न संख्या छब्बीस का जो है ऑप्शन वन सही होगा, असत्य है और ब असत्य है। अगला प्रश्न है B N sorry N S Bendre के कलागुरु कौन थे? तो अगला प्रश्न है एन एस बेंद्रे के कलागुरु कौन थे? प्रश्न संख्या सत्ताईस, Asit Kumar Patnaik, two Asit Kumar Haldar, three Abanindranath Tagore, four D D Devlalikar. तो प्रश्न संख्या सत्ताईस का आंसर होगा option four D D Devlalikar जो हैं एन एस बेंद्रे के कला गुरु थे। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है मथुरा मूर्तिकला में कौन सा प्रस्तर प्रयुक्त किया गया? तो मथुरा मूर्तिकला में जो है कौन सा पत्थर प्रयोग किया गया है? ऑप्शन वन संगमरमर प्रस्तर, टू ग्रेनाइट पत्थर, थ्री सफ़ेद चित्तीदार लाल बलुआ पत्थर, फोर काला ग्रेनाइट पत्थर। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन थ्री सही होगा। प्रश्न संख्या अट्ठाईस का ऑप्शन थ्री सही होगा, सफ़ेद चित्तीदार लाल बलुआ पत्थर, वाइट स्पॉटेड रेड सैंडस्टोन। तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है कलाकार जो बंगाल स्कूल से संबंधित नहीं है, तो इसको इसमें पहचानना है कि कौन सा बंगाल स्कूल से संबंधित नहीं है। ऑप्शन वन है अवनीनाथ टैगोर, टू है क्षितिनाथ मजूमदार, थ्री है असित कुमार हलदर, फोर है गगनेन्द्रनाथ टैगोर। तो प्रश्न संख्या उनतीस का आंसर होगा ऑप्शन फोर। तो यह प्रश्न थोड़ा सा गलत लग रहा है, यह जो कि हमने आपको आपके समक्ष जो है इसमें तो हमने अपने से टाइप नहीं किया हुआ, यह जो भी संस्था पेपर करवाई है उसके द्वारा बनाया गया पेपर है, तो इसमें थोड़ा सा जो है डाउट है। तो आप लोग एक बार प्रश्न संख्या उनतीस को कंफर्म करिएगा कोई इसमें आंसर क्या है होगा। परंतु इसका जो आंसर जो है इसकी आंसर की में जो है इसका आंसर प्रश्न संख्या उनतीस का फोर लगवाया गया है, तो इसलिए हम भी उनतीस का फोर लगवा रहे हैं, गगनेन्द्रनाथ टैगोर।
तो आप लोग इस प्रश्न को जो है एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कंफर्म करिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या तीस, उस मूर्तिकार का नाम बताइए जो दार एस सलाम विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रहे हैं। तो दार एस सलाम विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रहे हैं। Option one Dhanraj Bhagat, two Pradosh Das Gupta, three Amarnath Sehgal, four Sankho Chaudhuri. तो प्रश्न संख्या तीस का आंसर होगा ऑप्शन फोर शंखो चौधरी। तो इसका आंसर जो है फोर सही होगा, शंखो चौधरी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण अधिगम सामग्री के चयन का सिद्धांत नहीं है? ऑप्शन वन अधिगमकर्ता केंद्रीय केंद्रिकता, टू उद्देश्यों की प्राप्ति, थ्री अभिरुचि एवं अभिप्रेरणा, फोर संसाधनों की अनुपलब्धता। तो प्रश्न संख्या इकतीस का फोर सही होगा, संसाधनों की अनुपलब्धता। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बत्तीस, निम्न में से कौन प्रसिद्ध मूर्तिकार राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के संस्थापक व अध्यक्ष रहे हैं? Option one Sudhir Ranjan Khastgir, two Devi Prasad Roy Chowdhury, three Pradosh Das Gupta, four P V Janaki Raman. तो प्रश्न संख्या बत्तीस का जो है ऑप्शन टू सही होगा, देवी प्रसाद राय चौधरी। तो इसका आंसर होगा देवी प्रसाद राय चौधरी। अगला प्रश्न है, the Gramin image the Gramin image तथा द स्कल्पचर स्पीक्स नामक लघु फिल्म किसके द्वारा बनाए गए मूर्ति शिल्पों पर आधारित है? Option one Sankho Chaudhuri, two Somnath Hore, three Ramkinkar Baij, four Chintamani Kar. तो प्रश्न संख्या तैंतीस का ऑप्शन होगा थर्टी थ्री का चिंतामणि कर। तो इसका आंसर जो होगा चिंतामणि कर। अगला प्रश्न है, प्रारंभिक पुनरुत्थानकालीन कला के परिप्रेक्ष्य जो है तकनीकी को किसने विकसित किया है? ऑप्शन वन है Sandro Botticelli, two Masaccio, three Giotto, four Raphael. तो प्रश्न संख्या चौंतीस का आंसर होगा ऑप्शन टू मैसेचियो ने। ऑप्शन टू सही होगा मैसेचियो। तो अगला प्रश्न है, अमरावती स्तूप किस पत्थर का बना हुआ है? तो अमरावती स्तूप जो है वह किस पत्थर का बना हुआ है? ऑप्शन वन ग्रेनाइट, टू बालूकास्म बालूकास्म, थ्री घिया पत्थर, फोर संगमरमर। तो प्रश्न संख्या पैंतीस का आंसर होगा ऑप्शन फोर संगमरमर। जो अमरावती स्तूप है वह संगमरमर या मार्बल का बना हुआ है। तो प्रश्न संख्या पैंतीस का ऑप्शन फोर सही होगा संगमरमर। अगला प्रश्न है, पर्सी ब्राउन के अनुसार सांची स्तूप का विकास कितने चरण में हुआ था? ऑप्शन वन है दो चरणों में, ऑप्शन टू थ्री चरणों में, तीन चरणों में, ऑप्शन थ्री फोर चार चरणों में, फोर है प्रथम चरण में। तो प्रश्न संख्या छत्तीस का जो है ऑप्शन थ्री सही होगा, तीन चरणों में जो है सांची स्तूप का विकास हुआ था। तो ऑप्शन थ्री सही होगा, प्रश्न संख्या छत्तीस का जो है ऑप्शन थ्री सही होगा, चार चरणों में विकास हुआ था। अगला प्रश्न है, पद्मश्री की उपाधि से सम्मानित चित्रकार हैं। तो पद्मश्री से सम्मानित चित्रकार कौन है? ऑप्शन वन है Kripal Singh Shekhawat, two Ram Jaiswal, three Parmanand Choil, four Govardhan Lal Joshi. तो प्रश्न संख्या सैंतीस का आंसर होगा ऑप्शन वन, कृपाल सिंह शेखावत जो है वह पद्मश्री से सम्मानित चित्रकार हैं। तो इसका ऑप्शन जो है वन सही होगा। अगला प्रश्न है, Bharat Mata Aurangzeb examining the head of Dara Shikoh, Buddha and Sujata, the last journey आदि चित्र चित्रित किए हैं। ऑप्शन वन है Yamini Rai, two Rabindranath Tagore, three Gaganendranath Tagore, four Abanindranath Tagore. तो प्रश्न संख्या अड़तीस का आंसर होगा ऑप्शन फोर, अवनींद्रनाथ टैगोर द्वारा यह सभी चित्र चित्रित हुए हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन फोर। अगला प्रश्न है, भरहुत स्तूप के मूर्तिशिल्प किस पत्थर से निर्मित हैं? ऑप्शन वन ग्रेनाइट, टू सिलखड़ी, थ्री लाल बलुआ पत्थर, फोर ब्लैक मार्बल। तो प्रश्न संख्या उनतालीस थर्टी नाइन का आंसर होगा ऑप्शन थ्री लाल बलुआ पत्थर। जो भरहुत स्तूप के मूर्तिशिल्प हैं वह लाल बलुआ पत्थर से निर्मित हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चालीस, निम्न चित्रशैलियों का कालक्रम अनुसार चयन कीजिए। तो जो चित्रशैलियाँ दी हुई हैं उनके कालक्रम अनुसार जो है उनका चयन करना है। तो चलिए देखते हैं कौन सा सही है। अजंता जैन ऑप्शन वन है अजंता जैन चित्रण कांगड़ा चित्रण मुगल शैली। ऑप्शन टू है कांगड़ा चित्रण जैन चित्रण मुगल शैली अजंता। ऑप्शन थ्री है अजंता जैन चित्रण मुगल चैन मुगल शैली कांगड़ा चित्रण। फोर है मुगल शैली अजंता जैन चित्रण कांगड़ा। तो प्रश्न संख्या चालीस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री, अजंता फिर जैन फिर मुगल फिर कांगड़ा। तो यह जो है सही क्रम है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी कृति सल्वाडोर डाली की नहीं है? तो इसमें से पहचानना है कि कौन जो है कौन सी कृति सल्वाडोर डाली के द्वारा चित्रित नहीं की गई। ऑप्शन वन है जलता हुआ जिराफ, टू युद्ध ग्रह की पूर्व सूचना, थ्री ईसा का क्रूसारोपण, फोर स्वयं आविष्कृत वस्तु दृष्टि। तो प्रश्न संख्या इकतालीस का आंसर होगा ऑप्शन फोर, स्वयं आविष्कृत वस्तु दृष्टि जो है यह चित्र जो है सल्वाडोर डाली का नहीं है। अगला प्रश्न है progressive artist group, progressive artist group Mumbai की स्थापना कब हुई थी? पैग, इसको जो है शॉर्ट में पैग भी बोला जाता है, P A G, progressive artist group. तो इसकी स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन वन उन्नीस सौ उनचास, टू उन्नीस सौ सैंतालीस, थ्री उन्नीस सौ तिरपन, फोर उन्नीस सौ पैंतालीस। तो प्रश्न संख्या बयालीस का ऑप्शन टू सही होगा, उन्नीस सौ सैंतालीस में जो है पैग ग्रुप की स्थापना हुई थी। तो इसका ऑप्शन जो है टू सही होगा। अगला प्रश्न है, व्यक्तिगत अनुदेशन हेतु चित्रांक निम्नांकन में से कौन सा साधन सर्वोत्तम हो सकता है? तो व्यक्तिगत अनुदेशन हेतु निम्न में से, निम्नांकित में से कौन सा साधन सर्वोत्तम हो सकता है? ऑप्शन वन, कक्षा में पढ़ाना। टू, कंप्यूटर समर्पित, समर्थित अनुदेशन। थ्री, चार्ट का उपयोग करते हुए पढ़ाना। फोर, रेडियो का उपयोग करते हुए पढ़ाना। तो प्रश्न संख्या तैंतालीस, थर्टी थ्री का आंसर होगा ऑप्शन टू, कंप्यूटर समर्थित अनुदेशन। तो इसका ऑप्शन टू सही होगा। अगला प्रश्न है, जयपुर का शहीद स्मारक, जयपुर का शहीद स्मारक शिल्प किसकी रचना है? तो जयपुर का शहीद स्मारक शिल्प जो है वह किसकी रचना है? Option one Arjun Prajapati, two Sumahendra, three Usha Rani Huja, four Ankit Patel. तो प्रश्न संख्या चवालीस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री, उषा रानी हुजा का चित्र है, शिल्प है जो है उषा रानी हुजा जो है मूर्तिकार हैं और इनका मूर्ति शिल्प है जयपुर का शहीद स्मारक। तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा, उषा रानी हुजा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंतालीस, स्वर स्वर्णित स्वर्णिम आयात स्वर्णिम आयात का सिद्धांत किससे संबंधित है? ऑप्शन वन रंग, टू रूप, थ्री अंतराल, फोर तान। तो प्रश्न संख्या पैंतालीस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री अंतराल से संबंधित है। स्वर्णिम आयात का सिद्धांत जो है वह संबंधित है अंतराल से, तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है क्यूरास्कोरा का संबंध है? ऑप्शन वन परिप्रेक्ष्य, टू छाया प्रकाश, थ्री अनुपात, फोर लय। तो प्रश्न संख्या छियालीस का ऑप्शन टू सही होगा, ऑप्शन टू सही होगा छाया प्रकाश से, लाइट एंड शेड। तो इसका आंसर ऑप्शन टू होगा छाया प्रकाश। अगला प्रश्न है, निम्न में से एलिफेंटा का मूर्ति शिल्प नहीं है? ऑप्शन वन त्रिमूर्ति, टू शिव और पार्वती विवाह, थ्री शिव तांडव, फोर भागीरथी की तपस्या। तो प्रश्न संख्या सैंतालीस का ऑप्शन फोर सही होगा, भागीरथी की तपस्या जो मूर्ति शिल्प है वह एलिफेंटा में नहीं है। अगला प्रश्न है, एक किताब एक किताब एक चौकोर डिब्बा तथा एक ईंट का आकार संबंधित है। ऑप्शन वन बेलनाकार, टू गोलाकार, घनाभाकार, फोर अंडाकार। तो प्रश्न संख्या अड़तालीस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री घनाभ आकार का होता है। अगला प्रश्न है, मीनाक्षी मंदिर मदुरई किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन वन कावेरी नदी, टू शिवगंगा नदी, फोर वैगई नदी, फोर थ्री वैगई नदी, फोर थामीराब नदी। तो प्रश्न संख्या forty nine, question number forty nine का आंसर होगा ऑप्शन थ्री वैगई नदी के किनारे स्थित है मीनाक्षी मंदिर जो मदुरई में स्थित है। तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है, बसोहली कलम के चित्रों में पन्ने का प्रभाव दिखाने के लिए इनमें से किसका प्रयोग हुआ है? Option one emerald green, two सोनकिरवा पंख, थ्री मोर पंख, फोर दाना फरंग। तो प्रश्न संख्या पचास का आंसर होगा ऑप्शन टू सोनकिरवा पंख का प्रयोग हुआ है पन्ने का प्रभाव दिखाने के लिए। तो इसका ऑप्शन टू सही होगा, ऑप्शन टू सही होगा।
सोनकिरवा पंख। अगला प्रश्न है, पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है? तो पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है? बेहजाद को। तो इसका आंसर होगा बेहजाद। अगला प्रश्न है, राजस्थान के कौन से चित्रकार की आरंभिक कला शिक्षा जर्मन कलाकार ए एच मूलर के सानिध्य में हुई थी? तो राजस्थान का वह कौन सा कलाकार है जो जर्मन के कलाकार ए एच मूलर के सानिध्य में अपनी शिक्षा पूरी की थी? Option one Sumahendra Sharma, two Bhuri Singh Shekhawat, three Devaki Nandan Sharma, four Dwarka Prasad Sharma. तो प्रश्न संख्या बावन का ऑप्शन फोर सही होगा। द्वारका प्रसाद शर्मा जो है ए एच मूलर के सानिध्य में अपनी शिक्षा जो है ग्रहण की थी, तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, अजंता भित्ति चित्रों का सबसे स्व स्वीकार्य वैशिष्ट पहलू क्या था? तो अजंता भित्ति चित्रों का सबसे स्वीकार्य वैशिष्ट पहलू क्या था? ऑप्शन वन है काल्पनिक परिप्रेक्ष्य, टू एक बिंदु परिप्रेक्ष्य, थ्री यथार्थवादी आरेखन, थ्री यथार्थवादी आरेखन, फोर त्रियामी रचना। तो इसका प्रश्न संख्या तिरपन का आंसर जो होगा ऑप्शन वन होगा, ऑप्शन वन काल्पनिक परिप्रेक्ष्य। अगला प्रश्न है, पाल शैली के चित्र किन प्रमुख केंद्रों पर बनाए गए हैं? तो पाल शैली के चित्र जो है वह किन प्रमुख केंद्रों पर बनाए गए हैं? ऑप्शन वन बंगाल, बिहार, नेपाल केंद्रों पर, टू बंगाल, राजस्थान, नेपाल केंद्रों पर, थ्री बंगाल, गोवा, नेपाल केंद्रों पर, फोर आसाम, उड़ीसा, नेपाल केंद्रों पर। तो प्रश्न संख्या चौवन का आंसर होगा फिफ्टी फोर का ऑप्शन वन सही होगा, बंगाल, बिहार, नेपाल केंद्रों पर बनाए गए हैं पाल शैली के चित्र। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, भारत में अमृता शेरगिल की इनमें से किस चित्रकृति को डाक टिकट के रूप में प्रकाशित कर सम्मानित किया गया? Option one three girls, two bride's toilet, three hill man, four hill women. तो इसका ऑप्शन जो है प्रश्न संख्या पचपन का आंसर जो है फोर होगा, हिल वुमेन जो पर्वतीय महिला चित्र है उस पर जो है डाक टिकट जारी हुए और प्रकाशित किया गया, तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा, पचपन का फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, चित्रण सॉरी आकृति में त्रिआयामी प्रभाव उत्पन्न करने हेतु प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन वन पोत का प्रयोग, टू विविध तानों का प्रयोग, थ्री समतल अंतराल का प्रयोग, फोर रंगत का प्रयोग। तो प्रश्न संख्या छप्पन का आंसर होगा, प्रश्न संख्या छप्पन का आंसर होगा विविध तानों का प्रयोग जो है त्रियामी प्रभाव उत्पन्न करने के लिए किया जाता है, तो इसका ऑप्शन टू सही होगा। अगला प्रश्न है, कोणार्क के सूर्य मंदिर के मुख्य मंदिर में सूर्य भगवान की कितनी प्रतिमाएं हैं? Option one four two three three two four one. तो प्रश्न संख्या सत्तावन का जो है आंसर होगा फिफ्टी सेवन का ऑप्शन टू। तो कोणार्क के सूर्य मंदिर में जो है मुख्य मंदिर में सूर्य भगवान की कुल तीन प्रतिमाएं हैं, तो इसका आंसर जो है ऑप्शन टू सही होगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सहकारी अधिगम की व्यूह रचना का प्रकार नहीं है? Option one jigsaw, two S T A D, three संरचनात्मक उप उपागम, फोर प्रणाली उपागम। तो प्रश्न संख्या अट्ठावन का जो है आंसर होगा ऑप्शन फोर। अगला प्रश्न है, चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज कहाँ स्थित है? तो चोलमंडल आर्टिस्ट विलेज जो है वह कहाँ स्थित है? तो मद्रास में स्थित है। तो इसका आंसर वन होगा, चोलमंडल जो आर्टिस्ट विलेज है वह मद्रास में स्थित है। अगला प्रश्न है, जोता हुआ खेत नामक चित्र किस कलाकार ने बनाया है? Option one Joan Miro, two Modigliani, three Chirico, four Marc Chagall. तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन वन होगा, जोता हुआ खेत जो है चित्र है जॉन मीरो का। तो प्रश्न संख्या साठ का ऑप्शन वन सही होगा, जॉन मीरो का जोता हुआ खेत, टिलेड फील्ड। तो ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ अट्ठावन बम्बई में आयोजित शिल्पी चक्र समूह की कलाकारों की कला प्रदर्शनी का उद्घाटन किसने किया था? Option one Anand Kumar, Mulk Raj Anand, sorry Mulk Raj Anand, two Charles Fabry, three Charles Correa, four Rudolf van Leyden. तो प्रश्न संख्या इकसठ का आंसर होगा ऑप्शन फोर, ऑप्शन फोर होगा। रुडोल्फ वान लेडेन ने जो है उद्घाटन किया था दिल्ली शिल्पी चक्र का जो कलाकारों की प्रदर्शनी हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में बम्बई में। अगला प्रश्न है, इम्पास्टो है, इम्पास्टो क्या है? मोटे रंग लगाने की एक पद्धति, टू भित्ति चित्र की एक पद्धति, थ्री टेम्परा रंगों पर पतला कर चित्रण पद्धति, फोर प्रिंटिंग पद्धति। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन वन सही होगा। इम्पास्टो जो है वह मोटे रंग लगाने की एक पद्धति है, तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, भुक्तिवाद का सिद्धांत देने वाले भारतीय दार्शनिक हैं। Option one Bhatt Taul, two Bhatt Lollata, three Shankuk, four Bhatt Nayak. तो प्रश्न संख्या तिरसठ का आंसर होगा ऑप्शन फोर, भट्ट नायक जो है भुक्तिवादी सिद्धांत देने वाले भारतीय दार्शनिक हैं, तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, फिरका शब्द किस चित्रण परंपरा में प्रयुक्त हुआ है? ऑप्शन वन जयपुर शैली, टू मुगल शैली, थ्री पटना शैली, फोर बसोली शैली। तो फिरका जो है वह पटना शैली में जो है प्रयुक्त हुआ है, तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से चित्र संयोजन में संतुलित स्थापित करने के लिए क्या करना चाहिए? संतुलन स्थापित करने के लिए क्या करना चाहिए? ऑप्शन वन रंग के बड़े क्षेत्र का प्रभाव शांत होना चाहिए और छोटे क्षेत्रों का शक्तिशाली विरोधाभास होना चाहिए। ऑप्शन टू है छोटी आकृतियों को केंद्र के निकट और बड़ी आकृति को केंद्र से दूर रखना चाहिए। ऑप्शन थ्री बड़े क्षेत्र में उष्ण वर्ण का प्रयोग तथा छोटे क्षेत्र में शांत वर्ण का प्रयोग करना चाहिए। डी ऑप्शन डी है बड़े आकारों की अपेक्षा छोटे आकारों को अलंकृत करना चाहिए। तो नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर चुनिए। तो इसका ऑप्शन होगा प्रश्न संख्या पैंसठ का आंसर होगा ऑप्शन टू ए और डी, ए और डी सही होगा।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या छाछठ, सिक्सटी सिक्स। लौकिक जगत में चार प्रकार के ज्ञान हैं, सम्यक ज्ञान, मिथ्या ज्ञान, संशय ज्ञान, सादृश्य ज्ञान। तो यह कथन किसका है? तो प्रश्न संख्या छाछठ का जो है आंसर होगा ऑप्शन थ्री, शंकुक का। यह कथन जो है शंकुक का है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी पेंटिंग राफेल सेंजियो की नहीं है? Sistine Madonna, Coronation of the Virgin, three Lady with a Ermine, School of Athens. तो प्रश्न संख्या सड़सठ का आंसर होगा ऑप्शन थ्री। तो लेडी विद ए एर्मिन जो चित्र है यह राफेल का नहीं है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, लोक कला कावड़ में चित्रण हेतु प्रयुक्त धरातल है। ऑप्शन वन कैनवास, कागज, लकड़ी, प्रस्तर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थ्री। ऑप्शन थ्री होगा लकड़ी। जो कावड़ लोक चित्रण है, लोक कला चित्रण शैली है कावड़, उसमें जो है धरातल प्रयुक्त किया जाता है लकड़ी का, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन थ्री। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस चित्रकार के अधिकांश चित्रों की चिड़ियाँ रूपाकार के रूप में दिखती हैं? चित्रों में जो है चिड़ियाँ रूपांकर के रूप में दिखती हैं। Option one Akbar Padamsee, two J Swaminathan, three Rameshwar Barota, four G R Santosh. तो प्रश्न संख्या क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन का आंसर होगा ऑप्शन टू, जे स्वामीनाथन के चित्रों में जो है चिड़ियाँ रूपाकार के रूप में दिखाई पड़ती हैं, जे स्वामीनाथन। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रभाववादी कलाकार से तात्पर्य है। प्रभाववाद से असंतुष्ट कलाकार, टू प्रभाववाद से कुछ परिवर्तन करने वाले कलाकार, थ्री प्रभाववाद से समाप्त होने के बाद के कलाकार, फोर पूर्व में प्रभाववाद शैली के चित्रण करने वाले कलाकार। तो प्रश्न संख्या सत्तर का सेवन सिक्स सेवेंटी का आंसर होगा ऑप्शन वन, प्रभाववाद से असंतुष्ट कलाकार जो है वह उत्तर प्रभाववाद में काम करने लगे थे, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन वन। अगला प्रश्न है, राजस्थान के प्रसिद्ध पक्षी चित्रकार के रूप में कौन जाने जाते हैं? Option one Mohan Sharma, two Devkinandan Sharma, three Jyoti Swaroop, four Surendra Sharma. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन टू देवकी नंदन शर्मा जो है वह पक्षी चित्रकार के रूप में जाने जाते हैं, राजस्थान के पक्षी चित्रकार के रूप में। तो इसका आंसर ऑप्शन टू होगा। अगला प्रश्न है, गांधी जी के साथ प्रवास के समय किस चित्रकार में उनके जीवन के अनेक प्रसंगों को चित्रित किया था? तो कौन सा चित्रकार है जो गांधी जी के प्रवास के समय जो उनके चित्रों को चित्रित किया था? ऑप्शन वन है Kripal Singh Shekhawat, two Dwarika Prasad Sharma, three Bhuri Singh Shekhawat, four Shabbir Hasan Kazi. तो प्रश्न संख्या बहत्तर का आंसर होगा भूरी सिंह शेखावत। प्रश्न संख्या बहत्तर का आंसर थ्री सही होगा, भूर सिंह शेखावत। अगला प्रश्न है, आलंबन और उद्दीपन किस प्रकार के हैं? आलंबन और उद्दीपन जो है किस प्रकार के हैं? ऑप्शन वन अनुभाव के, टू किसके प्रकार हैं? संचारी भाव के, विभाव के, स्थायी भाव के। तो आलंबन और उद्दीपन जो है वह स्थायी भाव के होंगे कि विभाव के, कि संचारी भाव के, कि अभाव के। तो प्रश्न संख्या सेवेंटी थ्री का ऑप्शन होगा विभाव, ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मानसिक रूप से अस्वस्थ बालक का भौतिक लक्षण है आक्रामकता, टू हीन भावना, थ्री नाखून चबाना, फोर घृणा करना। तो प्रश्न संख्या चौहत्तर का ऑप्शन थ्री होगा, ऑप्शन थ्री होगा नाखून चबाना। नाखून चबाना जो है वह मानसिक रूप से अस्वस्थ बालक का भौतिक लक्षण है। अगला प्रश्न है, बैजेंटाइन कला शैली में कौन सी कला तकनीकी अत्यधिक लोकप्रिय थी? Option one fresco, two Manikuttam, three panel painting, four print making. तो इसका ऑप्शन जो है पचहत्तर का ऑप्शन टू सही होगा, मणिकुट्टिम, मणिकुट्टिम ऑप्शन टू सही होगा, मोजाइक ऑप्शन टू सही होगा, मणिकुट्टिम या मोजाइक। अगला प्रश्न है, एलोरा स्थित वह नंबर से एलोरा स्थित एक नंबर से बारह नंबर तक की गुफाएं संबंधित है। तो एलोरा में जो है कुल चौंतीस गुफाएं हैं। तो इसमें जो है एक से बारह नंबर की तक की गुफाएं जो है किस धर्म से संबंधित है? ऑप्शन वन जैन धर्म से, टू ब्राह्मण धर्म से, थ्री बौद्ध धर्म से, फोर यहूदी धर्म से। तो प्रश्न संख्या क्षेत्र का ऑप्शन थ्री सही होगा, बौद्ध धर्म से संबंधित है। ऑप्शन एक से बारह तक की गुफाएं जो है, तो इसका आंसर जो है बुद्धिज्म होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या सतहत्तर, निम्नलिखित में से किस चित्रकार के चित्रों में तांत्रिक कला का प्रभाव दिखता है? Option one Rameshwar Barota, two Anupam Sood, three G R Santosh, four Jogen Chowdhury. तो प्रश्न संख्या सतहत्तर का आंसर होगा option three G R Santosh के चित्रों में जो है तांत्रिक रूप देखने को मिलते हैं, तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक विकास का विशेषता नहीं है? तो इसका आंसर जो है ऑप्शन वन है, सामाजिक विकास का बच्चे में सामाजिक परिवेश के साथ निरंतर संपर्क और शुद्ध परिणाम है। टू सामाजिक विकास चरित्र के सामाजिक गुणों को सीखने और प्राप्त करने में मदद करता है। थ्री सामाजिक विकास भी किशोरावस्था का पूर्ण हो जाता है। फोर सामाजिक विकास बच्चे को अपने सामाजिक परिवेश में खुद को समायोजित करने और सामाजिक संबंध बनाए रखने के लिए सक्षम बनाता है। तो इसका ऑप्शन जो है थ्री सही होगा, सेवेंटी एट का थ्री सही होगा। सामाजिक विकास किशोरावस्था पर पूर्ण हो जाता है। तो इसका ऑप्शन जो है फोर सॉरी इसका ऑप्शन थ्री सही होगा, प्रश्न संख्या सेवेंटी एट का। अगला प्रश्न है, रेड ऑन रेड के चित्रकार हैं। रेड ऑन रेड के चित्रकार कौन हैं? Option one Suresh Sharma, two Parmanand Choil, three Mohan Sharma, four Jyoti Swaroop. तो रेड ऑन रेड के चित्रकार हैं, रेड ऑन रेड के चित्रकार कौन है? तो सुरेश शर्मा है, तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, अनु अनुअंकित रूप में आप क्या समझते हैं? अनुअंकित अनुरंकित रूप में आप क्या समझते हैं? एक ऑप्शन वन रूपांतरित रूप, टू यथार्थवादी रूप, थ्री प्रतीकात्मक रूप, फोर सम सममितियुक्त रूप। तो प्रश्न संख्या अस्सी का जो है ऑप्शन वन सही होगा, रूपांतरित रूप। अनुअंकित का रूप में आप क्या समझते हैं? तो रूपांतरित रूप समझते हैं। अगला प्रश्न है, अग्रिम संगठक अग्रिम संगठक मॉडल में सिंटेक्स की कौन सी अवस्था और अध्यापक अधिगम विषय वस्तु को स्पष्टतया तार्किक क्रम में रखता है? तो ऑप्शन वन है अग्रिम संगठक का प्रस्तुतिकरण, टू संज्ञानात्मक संगठन को बल देना, थ्री अधिगम प्रक्रिया प्राप्ति को बढ़ाना, फोर अधिगम कार्य का प्रस्तुतिकरण। तो प्रश्न संख्या इक्यासी का ऑप्शन फोर सही होगा, अधिगम कार्य का प्रस्तुतिकरण। अगला प्रश्न है, रणकपुर के आदिनाथ मंदिर के मुख्य शिल्पी का नाम क्या है? तो आदिनाथ मंदिर जो है वह रणकपुर में है और उसके मुख्य शिल्पी का नाम क्या था, क्या है? Option one Depak, two Devraj, three Bhimraj, four Dinesh Prajapati. तो प्रश्न संख्या बयासी का जो है आंसर होगा देपाक, ऑप्शन वन। अगला प्रश्न है, ओसियाँ के ओसियाँ के मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? तो ओसियाँ के मंदिरों का निर्माण जो है किसने करवाया था? प्रतिहार वंश के शासकों ने करवाया था। तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा, प्रतिहार वंश के शासकों ने करवाया था। अगला प्रश्न है, प्रभाववाद प्रभाववादी चित्रण का मुख्य विषय क्या था? तो प्रभाववादी चित्रण का मुख्य विषय क्या था? ऑप्शन वन अंतराल और आकार, टू पदार्थ और रंग, थ्री प्रकाश और वातावरण, फोर आकार और विषय वस्तु। तो प्रकाश और वातावरण था, तो इसका ऑप्शन थ्री होगा, चौरासी का ऑप्शन थ्री सही होगा, लाइट एंड एनवायरनमेंट। अगला प्रश्न है, आलियोग्राफ्स हेतु प्रसिद्ध चित्रकार हैं। तो आलियोग्राफ हेतु प्रसिद्ध चित्रकार हैं, तो इन सभी में सीधा आपको राजा रवि वर्मा लग रहे हैं, क्योंकि राजा रवि वर्मा ही आलियोग्राफ जो है भारत में सर्वप्रथम प्रयोग किए थे। तो पचासी का जो है थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है, गैसों का प्रयोग किस माध्यम के लिए किया जाता है? तो गैसों का प्रयोग जो है किस माध्यम के लिए किया जाता है? ऑप्शन वन टेम्परा, जल रंग, चारकोल, पेस्टल। तो गैसों का प्रयोग जो है टेम्परा के लिए किया जाता है, तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, टेम्परा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, वर्ण के आधार पर चित्र में आकृति के अनुपात और रंग की अनुशंसा की प्राचीन ग्रंथ है। Option one Vinaya Pitaka, two Matsya Purana, three Dhvanyaloka, four Vishnu Dharmottara Purana. तो प्रश्न संख्या सत्तासी का आंसर होगा option four, option four Vishnu Dharmottara Purana. अगला प्रश्न है, शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में निम्नांकित में से कौन से कथन सही नहीं है? ऑप्शन वन यह एक सकारात्मक विज्ञान है, टू यह व्यवस्थित है, थ्री यह वैज्ञानिक विधि का प्रयोग करता है, डी फोर यह असंगठित है। तो निम्नांकित विकल्पों में से सही विकल्प का चयन करें। तो देखते हैं कौन सा सही होगा। प्रश्न संख्या अट्ठासी अट्ठासी का ऑप्शन वन सही होगा। तो शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में यह कथन सही नहीं है, केवल डी सही होगा, यह असंगठित है, तो इसका ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन वन सही होगा, केवल डी। अगला प्रश्न है, घोड़ा बावसी किस कला से संबंधित है? तो घोड़ा बावसी जो है वह किस कला से संबंधित है? Option one terracotta, two Kavadh, three Mandana, four Alpana. तो घोड़ा बावसी जो है वह किस कला से संबंधित है? तो प्रश्न संख्या 89 का आंसर होगा ऑप्शन वन टेराकोटा।
अगला प्रश्न है, विकास की मनोसामाजिक अवस्थाओं का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? Option one Sigmund Freud, two Will Vygotsky, three Erik Erikson, four Jean पियाजो। तो प्रश्न संख्या नब्बे का आंसर होगा ऑप्शन थ्री एरिक एरिक्सन। अगला प्रश्न है, इसको सुमेलित करना है, तो चलिए देखते हैं कौन किससे संबंधित है। तो एक तरफ ए बी सी डी दिया हुआ है, एक तरफ वन टू थ्री फोर। तो इसमें से आपको संबंधित कलाकार को उसके संबंधित कार्य से जो है जोड़ना है। तो देखते हैं प्रश्न संख्या 91 का जो है ऑप्शन रामकिंकर बैज जो है वह संथाल परिवार बनाए हैं, तो इनका सीधा संबंध जो है रामकिंकर बैज। तो शंखो चौधरी का संबंध है हेड ऑफ द गर्ल, तो हेड ऑफ द गर्ल हो गए। धनराज भगत जो है वह सितार वादक और अर्जुन प्रजापति जो है वह बनी ठनी मूर्ति शिल्प बनाए हैं। तो इसका ऑप्शन जो है देखते हैं, वन का ए, वन का सेकंड, बी का थर्ड, सी का फोर्थ, तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या बानवे नाइन्टी टू, उन्नीस सौ चौवालीस तथा उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में कलकत्ता ग्रुप फोर्टी थ्री की कला प्रदर्शनी किस शहर में आयोजित की गई थी? कलकत्ता ग्रुप फोर्टी थ्री की प्रदर्शनी जो है किस शहर में आयोजित की गई थी? Option one Delhi, Mumbai, Patna, Kolkata. तो यह चारों ऑप्शन है, तो इसमें से कौन से सही होगा? तो प्रश्न संख्या नाइन्टी टू का ऑप्शन टू सही होगा, मुंबई में। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध चित्र तुम सबको खुश नहीं रख सकते किसकी रचना है? Option one Vivan Sundaram, two Bhupen Khakhar, three Somnath Hore, four Manu Parekh. तो यह आंसर होगा इसका भूपेन खक्कर। तो प्रश्न संख्या तिरानवे का आंसर होगा ऑप्शन टू भूपेन खक्कर। अगला प्रश्न है, बारडोली बारडोली के मंदिरों के समूह को प्रकाश में लाने का कार्य किसने किया? Option one James Fergusson, two James Tod, three Burgess, four Zimmer. तो प्रश्न संख्या चौरानवे का आंसर होगा ऑप्शन टू जेम्स टॉड ने जो है बारडोली के मंदिर को प्रकाश में लाने का श्रेय है। तो इसका ऑप्शन टू सही होगा, ऑप्शन टू सही होगा जेम्स टॉड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संत भरत के अनुसार सौंदर्य सौंदर्यात्मक भाव मूड के समरूप स्थित संवेद का गलत युग्म है? तो ऑप्शन वन श्रृंगार, प्यार श्रृंगार, कामोत्तेजना, रतिभाव। तो दहशत, भयानक, गुस्सा, क्रोध, करुण रस, करुणा, खेद को शोक, हास्यपूर्ण, हास्य, खुशी, हास्य। तो इसका आंसर होगा प्रश्न संख्या पंचानवे का, तो इसका ऑप्शन टू सही होगा, दहशत और भयानक, गुस्सा, क्रोध। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय राजस्थानी चित्र शैली से संबंधित नहीं है? ऑप्शन वन नायक नायिका भेद, टू कृष्ण लीला, थ्री बारहमासा, फोर जातक कथा। तो प्रश्न संख्या छियानवे का आंसर होगा, नाइन्टी सिक्स का आंसर होगा ऑप्शन फोर, जातक कथा जो है वह राजस्थानी चित्र शैली का विषय नहीं है। तो प्रश्न संख्या नाइन्टी सिक्स का आंसर फोर से होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निर्मितवाद की कक्षा प्रबंध रणनीति में सम्मिलित नहीं है? तो प्रश्न संख्या नाइन्टी सेवन का आंसर होगा ऑप्शन थ्री, अध्यापकों को केवल प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को अवसर प्रदान करने चाहिए। तो यह सही नहीं, सम्मिलित नहीं है। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 98, क्वेश्चन नंबर 98। तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सात में जन्मे मूर्तिकार जिन्होंने राजस्थान की मूर्तिकला को नई दिशा का पह, वह पहचान दिलाई। Option one Gopi Chandra Mishra, two Rajendra Mishra, three Gyan Singh, four Ashok Gaur. तो प्रश्न संख्या 98 का आंसर होगा गोपी चंद्र मिश्र। अगला प्रश्न है प्रणाली व्यवस्था। प्रणाली व्यवस्था विश्लेषण का विचार निम्न में से किस विषय क्षेत्र से आया है? तो ऑप्शन वन है खगोल विज्ञान से, टू जीव विज्ञान से, थ्री ज्योतिष विज्ञान शास्त्र से, ज्योतिष शास्त्र से, फोर अर्थशास्त्र से। तो प्रश्न संख्या 99 का आंसर है ऑप्शन टू जीव विज्ञान से आया है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन शिल्पी चक्र का सदस्य नहीं है? ऑप्शन वन कंवल कृष्ण, सनथ कर, सनत, सनथराज कर, Sanath Rajan, three K S Kulkarni, four Dhanraj Bhagat. तो प्रश्न संख्या सौ का आंसर होगा हंड्रेड का, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का आंसर होगा ऑप्शन टू सनथ राजन, जो है यह दिल्ली शिल्पी चक्र के सदस्य नहीं है। अगला प्रश्न है ज्योति स्वरूप की प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला है। ऑप्शन वन पुष्प श्रृंखला, टू मानव श्रृंखला, थ्री इनर जंगल श्रृंखला, फोर प्रकृति श्रृंखला। तो एक सौ एक का आंसर होगा ऑप्शन थ्री इनर जंगल श्रृंखला जो है वह ज्योति स्वरूप की प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला में से एक है। अगला प्रश्न है दृश्य कला का कोई आकार जो मात्र लंबाई चौड़ाई को प्रस्तुत करता है क्या कहलाता है? एक आयामी, द्विआयामी, त्रिआयामी, बहुआयामी। तो इसका ऑप्शन टू सही होगा द्विआयामी। अगला प्रश्न है चांद बावड़ी स्थित है। तो चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? Option one Amer, two Bundi, three Abhaneri, four Tonk. तो चांद बावड़ी जो है वह कहाँ स्थित है? तो आभानेरी में स्थित है। तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा। अगला प्रश्न है रस से संबंधित उत्पत्तिवाद का सिद्धांत किसने दिया? रस से संबंधित उत्पत्तिवाद का सिद्धांत किसने दिया? Option one Bharat Muni, two Bhatt Lollata, four Abhinavagupta, three Abhinavagupta, four Bhattanayak. तो रस से संबंधित उत्पत्तिवाद का सिद्धांत किसने दिया? तो प्रश्न संख्या एक सौ चार का ऑप्शन टू सही होगा, भट्ट लोल्लट ने। अगला प्रश्न है, दिलवाड़ा में स्थित विमल शाह जैन मंदिर का निर्माण कब हुआ था? तो दिलवाड़ा, माउंट आबू दिलवाड़ा जैन मंदिर का जो निर्माण हुआ था कब हुआ था? ऑप्शन वन है दस सौ इकतीस, टू चौदह सौ पच्चीस, थ्री बारह सौ पचास, फोर नौ सौ सत्तर। तो प्रश्न संख्या एक सौ पाँच का आंसर होगा ऑप्शन वन दस इकतीस में हुआ था दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण, जो विमल शाही जैन मंदिर है। अगला प्रश्न है, जीवत्यो किसके शिष्य थे? Option one Pietro Cavallini, two Pietro Lorenzetti, three Cimabue, four Duccio. तो प्रश्न संख्या एक सौ छः का आंसर होगा सिमाबू, सिमाबू के शिष्य थे। अगला प्रश्न है, परंपरागत भारतीयता की ओर पुनः चलो किस शैली का प्रमुख उद्देश्य था? तो ऑप्शन वन बंगाल शैली, टू राजस्थानी शैली, थ्री पहाड़ी शैली, फोर कंपनी शैली। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, बंगाल शैली, बंगाल स्कूल। तो प्रश्न संख्या एक सौ सात का ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, कौन सा ग्रंथ जैन शैली से संबंधित नहीं रखता है, संबंध नहीं रखता है? ऑप्शन वन निश्चित चूर्ण, टू ज्ञात ज्ञात सूत्र, थ्री चित्रसूत्रम, फोर अंग सूत्र। तो प्रश्न संख्या एक सौ आठ का ऑप्शन थ्री सही होगा। चित्रसूत्र जो है वह जैन शैली से संबंध नहीं रखता है, तो इसका ऑप्शन जो है थ्री सही होगा, चित्रसूत्र। अगला प्रश्न है, निम्नांकित निम्नांकित में से कौन भावात्मक बुद्धि की संकल्पना के विकास से संबंधित नहीं है? Option one John Mayer, two Peter Salovey, three Daniel Goleman, four Henry Richard. तो प्रश्न संख्या एक सौ नौ का फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, छाया प्रकाश के माध्यम से किसी वस्तु को ठोस व वास्तविक दृश्य के अनुरूप दिखाने का प्रयास कहलाता है। ऑप्शन वन अनुअंकन, टू यथार्थवादी चित्रण, थ्री परिप्रेक्ष्य, फोर द्विआयामी। तो प्रश्न संख्या 110 का आंसर होगा ऑप्शन टू यथार्थवादी चित्रण। अगला प्रश्न है, श्रृंगार शतक नामक ग्रंथ के रचयिता हैं। श्रृंगार शतक नामक ग्रंथ के रचयिता हैं option one Bharat Muni, two Bhartrihari, three Bharavi, four Bhanudatta. तो श्रृंगार शतक नामक ग्रंथ के रचयिता हैं। तो श्रृंगार शतक नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? भर्तृहरि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र गोवर्धन लाल जोशी द्वारा चित्रित नहीं है? तो ऑप्शन वन है पन्ना धाय का त्याग, टू अलकापुरी का यक्ष, थ्री गौरी और भील बालाएं। तो प्रश्न संख्या 112 का ऑप्शन टू सही होगा, गोवर्धन लाल द्वारा चित्रित नहीं, बाकी सभी चित्रित हैं, अलकापुरी का यक्ष। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 113, निम्नलिखित में से भारत में किस स्थान पर सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज हुई? तो इसका आंसर जो है ऑप्शन थ्री सही होगा। यह आप सभी को मालूम ही होगा लगभग कि भारत में सर्वप्रथम प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किस स्थान से हुई है, तो मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है, कौन सा स्थापत्य कला शैली के में चित्रण हेतु बहुत कम भित्ति धरातल उपलब्ध होता है? ऑप्शन वन रोमनस्क्यू स्थापत्य कला, टू गोथिक स्थापत्य कला, थ्री बीजांटाइन स्थापत्य कला, फोर प्रारंभिक ईसाई स्थापत्य कला। तो 114 का ऑप्शन टू सही होगा, गोथिक स्थापत्य कला। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 115, निम्नलिखित में से भारत में शैल चित्रों की खोज का प्रथम श्रेय किसको जाता है? तो शैल चित्रों का, भारत में शैल चित्रों का प्रथम खोज का श्रेय किसको जाता है? तो प्रश्न संख्या 115 का जो है ऑप्शन फोर सही होगा, अर्चिबाल्ड कार्लाइल तथा जॉन कॉकबर्न को जाता है। अगला प्रश्न है, the singing line drawings by Hebbar पुस्तक के लेखक कौन है? The singing line drawings by Hebbar पुस्तक के लेखक कौन है? Option one A K Kumaraswamy, two Mulk Raj Anand, three A N Tagore, four Stella Kramrisch. तो प्रश्न संख्या 116 का ऑप्शन टू सही होगा, मुल्क राज आनंद ने जो है the singing line drawings by hair Hebbar नामक पुस्तक लिखी थी। तो इसका आंसर होगा मुल्क राज आनंद। अगला प्रश्न है, किराड़ू का प्राचीन मंदिर किस नाम से जाना जाता है? Option one Kirai Koop, two Kampur, three Batadu, four Kirtipur. तो प्रश्न संख्या 117 का ऑप्शन वन सही होगा, किराए कूप। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या 118, किस राजस्थानी चित्रकार ने मेघदूत विषय पर चित्रावली की रचना की है? Option one Ram Jaiswal, two Dwarka Prasad Sharma, three Kripal Singh Shekhawat, four Ram Gopal Vijayvargiya. तो प्रश्न संख्या 118 का ऑप्शन फोर सही होगा, राम गोपाल विजयवर्गीय ने जो है मेघदूत विषय पर चित्रावली रचना की है। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, जर्मन फ्रेंच शब्दकोश के अनुसार दादावाद का नामकरण हुआ था, यह दादा का अर्थ क्या है? ऑप्शन वन उड़ने वाले लकड़ी का घोड़ा, टू चित्रों का एक चित्रकारों का एक समूह, थ्री सुनहरी रंगों वाली योजना, सुनहरी रंग योजना और झूलने वाला लकड़ी का घोड़ा। तो प्रश्न संख्या 119 का ऑप्शन फोर सही होगा, झूलने वाला घोड़ा। दादा का अर्थ है झूलने वाला घोड़ा। अगला प्रश्न है, बंगाल पुनरुत्थान में मुख्यतः किस विषय वस्तु को अधिक महत्व प्रदान किया गया? तो बंगाल पुनरुत्थान में जो है किस विषय वस्तु को अधिक महत्व प्रदान किया गया है? तो ऑप्शन वन पौराणिक ऐतिहासिक कथानक सामाजिक जीवन, टू रोमांटिक विषय विलास जीवन और योद्धा, थ्री सामाजिक कथानक एवं प्रकृति, फोर वास्तुकला एवं ऐतिहासिक कथानक। तो प्रश्न संख्या 120 का आंसर होगा ऑप्शन वन पौराणिक ऐतिहासिक कथानक एवं सामाजिक सामान्य जनजीवन। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप मुंबई का सदस्य नहीं है? Option one Francis Newton Souza, two S H Raza, three M F Husain, four B C Sanyal. तो इसका आंसर होगा B C Sanyal. B C Sanyal जो है वह दिल्ली शिल्पी चक्र के सदस्य हैं, ना कि मुंबई प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा, एक सौ इक्कीस का फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित, निम्नांकित में से किसकी मान्यता थी कि संज्ञानात्मक विकास सामाजिक मध्यस्थता आधारित प्रक्रिया है? ऑप्शन वन जीन पियाजे, टू लेव वाइगोत्स्की, three Sigmund Freud, four Alfred Binet. तो प्रश्न संख्या 122 का जो है ऑप्शन टू सही होगा, लेव वाइगोत्स्की। तो इसका ऑप्शन टू सही होगा। अगला प्रश्न है, जैकब का देवता, जैकब का देवता से द्वंद्व युद्ध नामक चित्र किसने बनाया है? Option one Van Gogh, two George Seurat, तीन option three Eugene Delacroix, four Paul Gauguin. तो प्रश्न संख्या 123 का आंसर होगा पॉल गॉगिन ने जो है जैकब का देवता से द्वंद्व युद्ध नामक चित्र जो है चित्रित किया है। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। अगला प्रश्न है, वस्तु निरपेक्ष कला के प्रेरणा के रूप में माना जाता है। Option one Kandinsky, two Theodore Gericault, three Andre Masson, four Emil Nolde. तो प्रश्न संख्या 124 का आंसर होगा, प्रश्न संख्या 124 का ऑप्शन वन सही होगा, कंडिंस्की जो है वस्तु निरपेक्ष कला के प्रणेता के रूप में माना जाते हैं। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, कंडिंस्की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक संप्रेषण के साथ सी से सम्मानित सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन वन मूर्तता, टू शुद्धता यथार्थता, थ्री परामर्श, फोर विचार सोच। तो प्रश्न संख्या 125 का ऑप्शन थ्री सही होगा, परामर्श। अगला प्रश्न है, जिस वस्तु का अंकन छाया प्रकाश के माध्यम से यथार्थ व ठोस दिखाने के लिए किया जाता है उसे कहते हैं। ऑप्शन वन त्रिआयामी, टू द्विआयामी, थ्री कल्पना सृजनात्मक। तो प्रश्न संख्या 126 का आंसर होगा ऑप्शन वन, जिस वस्तु का अंकन जो है छाया प्रकाश के माध्यम से यथार्थ व ठोस दिखाने के लिए किया जाता है उसे कहा जाता है त्रिआयामी। ऑप्शन वन सही होगा, थ्री डायमेंशनल पेंटिंग। अगला प्रश्न है, कामसूत्र पर किसने टीका लिखी जिसे जिसे जयमंगला के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर एकदम सरल सा है, पंडित यशोधर ने। तो यह आप सभी को मालूम ही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सीखने का संज्ञानात्मक सिद्धांत नहीं है? ऑप्शन वन लेविन का क्षेत्र सिद्धांत, टू अंतर्दृष्टि का सूझ सिद्धांत, थ्री चिन्ह का सिद्धांत, फोर शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। तो प्रश्न संख्या 128 का ऑप्शन फोर सही होगा, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत जो है नहीं है। अगला प्रश्न है, विवान सुंदरम ने कला शिक्षा में स्नातक स्नातक सॉरी विवान सुंदरम ने कला शिक्षा में स्नातक की उपाधि प्राप्त की थी। तो कहाँ से उपाधि प्राप्त की थी स्नातक की, कला शिक्षा में स्नातक की? तो ऑप्शन वन है एम एस विश्वविद्यालय Vadodara, two Rajasthan school of art Jaipur, three college of art New Delhi, four college of art and craft Kolkata. तो इसका ऑप्शन जो है वन सही होगा, एम एस विश्वविद्यालय बड़ोदरा से प्राप्त की थी। तो प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस का वन सही होगा। अगला प्रश्न है, महाबलीपुरम स्थित महिषासुर मर्दिनी प्रतिमा निर्मित है। ऑप्शन वन लाल बालू पत्थर, टू ग्रेनाइट पत्थर, थ्री चूना पत्थर, फोर पीले बालू पत्थर। तो प्रश्न संख्या 130 का ऑप्शन टू सही होगा, ग्रेनाइट पत्थर से निर्मित है। प्रश्न संख्या 130 का ऑप्शन टू ग्रेनाइट पत्थर। अगला प्रश्न है, अधिकतर भाववादी चित्र चित्रकारों का कला अध्ययन कहाँ हुआ है? तो भाववादी चित्रकारों का जो कला अध्ययन है वह कहाँ हुआ है? Option one Royal School of Art London, two Ecole des Beaux Paris, three Glasgow Glasgow School of Art Glasgow America, four Slade College of London. तो प्रश्न संख्या 131 का ऑप्शन टू सही होगा। इकेले इकोले डेल बिक्स में डेस बिक्स पेरिस में हुआ था। अगला प्रश्न है, रंग द्रव्य को अंडे की जर्दी जैसे पदार्थ व पानी में मिलाकर चित्रण विधि को कहते हैं। ऑप्शन वन टेम्परा, टू जल रंग, थ्री तेल रंग, फोर एक्रेलिक। तो इसका ऑप्शन वन सही होगा, टेम्परा। प्रश्न संख्या 132 का ऑप्शन वन सही होगा। अगला प्रश्न है, कलाकारों को क्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए एवं सही उत्तर चुनिए। तो कलाकार जो भी हैं चारों, इनको क्रम के अनुसार चुनना है कि पहले कौन सा है, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद, ऐसे करके। तो चलिए देखते हैं। तो प्रश्न संख्या 133 को देखते हैं। Gian Giotto, Leonardo Vinci, Rembrandt, Monet. तो ये ऑप्शन तो लगभग क्रम से ही लग रहे हैं। जियोत्तो जो है पुनर्जागरण काल के कलाकार हैं, उसके बाद अली विंची हैं, फिर रेम्ब्रांट है, फिर माने हैं। तो इसका ऑप्शन जो है प्रश्न संख्या एक सौ तैंतीस का ऑप्शन टू सही होगा। यह क्रम जो है सही दिया हुआ है, one two six three four. अगला प्रश्न है, सिस्टाइन चैपल में चित्रित द टेम्पटेशन ऑफ क्राइस्ट नामक कृति किसने बनाई थी? तो option one Masaccio, two Leonardo Vinci, three Raphael, four Sandro Botticelli. तो प्रश्न संख्या एक सौ चौंतीस का आंसर होगा ऑप्शन फोर, सैंड्रो बत्तीचेली ने बनाई थी। अगला प्रश्न है, माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित प्रसिद्ध पिएटा नामक कृति कहाँ स्थित है? तो माइकल एंजेलो द्वारा निर्मित प्रसिद्ध पिएटा जो कृति है, मूर्तिशिल्प है, वह कहाँ स्थित है? Option one Santa Maria delle Grazie Milan, two Uffizi Florence, three Saint Peter's Basilica Vatican City, four Louvre Paris. तो प्रश्न संख्या 135 का ऑप्शन थ्री सही होगा, Saint Peter's Basilica Vatican City में। अगला प्रश्न है, राम जायसवाल ने किस चित्रकार से कला की बारीकियां सीखी? Option one Asit Kumar Haldar, two Nandlal Bose, three Somnath और फोर सुनील दास। तो राम जायसवाल ने जो है किससे जो कला की बारीकियां सीखी थी? तो प्रश्न संख्या एक सौ छत्तीस का ऑप्शन वन सही होगा, असित कुमार हल्दर। अगला प्रश्न है, निम्न में से रेशों का प्रयोग करके मूर्तियों की रचना कौन करते थे? Option one Satish Gujral, two Mrinalini Mukherjee, three Meera Mukherjee, four Somnath Hore. तो प्रश्न संख्या एक सौ सैंतीस का ऑप्शन टू सही होगा, मृणालिनी मुखर्जी।
अगला प्रश्न है, बीजापुर गोलकोंडा चित्र शैली इसके एक अंग के रूप में जानी जाती है। तो यह जो है बीजापुर गोलकोंडा शैली वह दक्कन शैली के एक अंग के रूप में जानी जाती है। तो इसका ऑप्शन फोर सही होगा। प्रश्न संख्या एक सौ अड़तीस का फोर, या दक्कन शैली का एक अंग के रूप में जानी जाती है बीजापुर गोलकोंडा शैली। अगला प्रश्न है, सीकर के हर्षनाथ मंदिर में श्री हर्ष नाम से किस देवता की पूजा की जाती है? सीकर जो है राजस्थान में स्थित है और यहाँ हर्षनाथ मंदिर है और हर्ष श्री हर्ष नाम से जो है किस देवता की पूजा की जाती है? तो option one Krishna, two Vishnu, three Shiv, four Shri Ram. तो प्रश्न संख्या एक सौ उनतालीस का ऑप्शन थ्री सही होगा, शिव। शिव को जो है हर्षनाथ के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र एडवर्ड मुंख का नहीं है? ऑप्शन वन बीमार लड़की, टू मृत्यु सैया, थ्री जीवन से संत्रस्त, फोर मृत्यु का कमरा। तो प्रश्न संख्या एक सौ चालीस का आंसर होगा ऑप्शन थ्री, जो जीवन से संत्रस्त चित्र है वह एडवर्ड मुंख का नहीं है। अगला प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य मुख्य रूप से शिक्षा मनोविज्ञान के कौन से केंद्रीय क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन वन अधिगमकर्ता, टू अधिगम प्रक्रिया, थ्री अधिगम परिस्थिति, फोर परिस्थिति शिक्षण परिस्थिति। तो प्रश्न संख्या एक सौ इकतालीस का ऑप्शन वन सही होगा, अधिगमकर्ता। अगला प्रश्न है, जैक्सन पोलॉक का संबंध है। तो जैक्सन पोलॉक का संबंध है किससे? ऑप्शन वन पॉप कला से, टू उपकला से, थ्री क्रियात्मक चित्रण, फोर विस्थापन संस्थापन। तो प्रश्न संख्या एक सौ बयालीस का ऑप्शन थ्री सही होगा, एक्शन पेंटिंग से जैक्सन पोलॉक का संबंध है। अगला प्रश्न है, चित्रकार निसारुद्दीन किस लघु चित्रण शैली में से संबंध रखते हैं? ऑप्शन वन मेवाड़ चित्र लघु चित्रण शैली, टू मुगल लघु चित्रण शैली, थ्री कांगड़ा लघु चित्रण शैली, फोर मसूरी लघु चित्रण शैली। तो निसारुद्दीन जो है संबंधित है कौन सी चित्रण शैली से? तो प्रश्न संख्या एक सौ तिरालीस का ऑप्शन वन सही होगा, मेवाड़ से संबंधित है। अगला प्रश्न है, किसके अनुसार रस उत्पन्न नहीं होता है? किसके अनुसार रस उत्पन्न नहीं होता है उसकी अनुभूति होती है? Option one Shri Shanku, two Bhattnayak, three Bhatt Lollata, four Abhinav Gupta. तो इसका आंसर जो है ऑप्शन वन सही होगा, श्री शंकु के अनुसार जो है रस उत्पन्न नहीं होता है उसकी अनुभूति होती है। तो अगला प्रश्न है, यामिनी राय की कला में प्रयुक्त आकार है। तो यामिनी राय की कला में जो है प्रयुक्त आकार है ऑप्शन वन त्रियामी आकार, टू अमूर्त आकार, थ्री शस्त्र शस्त्र सम्मत आकार, फोर लोक कला प्रेरित आकार। तो इसका ऑप्शन जो है फोर सही होगा, एक सौ पैंतालीस का ऑप्शन फोर सही होगा, फोक आर्ट इन्फ्लुएंस्ड फॉर्म्स। अगला प्रश्न है, चित्रकार जो केवल कला ही नहीं बल्कि वह शरीर विज्ञान अंतरिक्ष विद्या से भी परंपरागत है। Option one Michelangelo, two Raphael, three Botticelli Botticelli, four Leonardo da Vinci. तो इसका ऑप्शन जो है फोर सही होगा, लियोनार्डो विंची जो है वह मानव का शरीर जो है घर पर लाकर उसको जो है काट कर उसकी ड्राइंग या चीर फाड़ करके उसकी हड्डियों का जो है मांसपेशियों का चित्रण करते थे।
अगला प्रश्न है, घोड़े की नालबंदी नामक प्रसिद्ध शिल्प किस मूर्तिकार का है? Option one Gopichand Mishra, two Dhanraj Bhagat, three Usha Rani Ahuja, four Shankho Chaudhary. तो प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस का ऑप्शन टू सही होगा, धनराज भगत। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कैलीग्राफी का प्रयोग चित्रण में किया है? Option one N S Bendre, two Vinod Bihari Mukherjee, three K Venkatappa, four K K Hebbar. तो प्रश्न संख्या एक सौ अड़तालीस का ऑप्शन टू सही होगा, विनोद बिहारी मुखर्जी ने जो है कैलीग्राफी का प्रयोग अपने चित्रण में किया है, तो इसका ऑप्शन टू सही होगा, विनोद बिहारी मुखर्जी। अगला प्रश्न है एक सौ उनचास, प्रश्न संख्या एक सौ उनचास, निम्न में से छापा कलाकार ग्राफिक चित्रकार के तौर पर प्रसिद्ध हैं? Option one Jyoti Bhatt, two Himmat Shah, three Prem Singh, four Anupam Sood. तो प्रश्न संख्या एक सौ उनचास का ऑप्शन फोर से होगा, अनुपम सूद जो है वह एक ग्राफिक कलाकार के रूप में प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है और आखिरी प्रश्न जो 150 प्रश्न की जो प्रश्नावली थी वह आज की इस क्लास में पूरे हो रहे हैं। कलकत्ता समूह ने कौन सी चित्रण विधा को प्रमुखता दी जिसकी बंग जिसकी बंगाल शैली में अवहेलना की गई? ऑप्शन वन जल चित्रण विधि, टू लघु चित्रण विधि, थ्री तैल चित्रण विधि, फोर वास चित्रण विधि। तो इसका ऑप्शन थ्री सही होगा, तैल चित्रण विधि, ऑयल कलर पेंटिंग। तो यह थी 150 प्रश्नों की जो क्लास और इस पेपर का जो सॉल्व था। तो कैसे लगी आज की क्लास कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपने जो है मार्क्स बताइएगा कितने सही हो रहे हैं, आपके क्वेश्चन कितने सही हो रहे हैं। तो यह पेपर था जो इस समय वर्तमान में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप लोगों को कुल मिलाकर इस तरह के और इस लेवल पे जो है तैयारी करनी है ताकि आप सबकी आगामी परीक्षा और भी बेहतर और अच्छी हो और आप सभी अपनी अपनी जो परीक्षा में सफल हों, सभी को सफलता मिले और आप सब लोग अच्छे अच्छे मुकाम हासिल करें। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आज की क्लास 150 प्रश्नों की। थैंक्स फॉर वॉचिंग और ज़रूर से ज़रूर आप लोग जो है हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, जिसमें जो है आपको डेली की क्लास का जो है पीडीएफ भी उपलब्ध करा दिया जाएगा। Thanks for watching this video.